Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए द puppy love movie को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इस मूवी की स्टोरी 14 साल की एक लड़की डायना पर बेस है। मूवी की शुरुआत डायना से होती है, जो अपने बॉयफ्रेंड के साथ फिजिकल रिलेशन बनाना चाहती है। ये दोनों बहुत ट्राई करते हैं, पर इनका फर्स्ट टाइम होने की वजह से ये कुछ नहीं कर पाते। रात को डायना अपने रूम में पॉर्न मूवी देख रही थी, तो तभी उसके फादर आकर उसे सोने के लिए कहते हैं। वो जल्दी सोने को बोलकर अपने डैड को वहाँ से भेज देती है और खुद अपनी मूवी को देखना कंटिन्यू रखती है। अब अगले दिन स्कूल के बाद डायना अपने बॉयफ्रेंड के घर जाती है, क्योंकि डायना ने उसे पॉर्न मूवी की सीडी दी थी ताकि वो उन्हें देखकर सेक्स करना सीख जाए। और जब वो उससे पूछती है कि क्या उसने वो सीडी देखी, तो उसका बॉयफ्रेंड मना करता है। ये सुनकर डायना गुस्से में वहाँ से चली जाती है। अब घर जाने के बाद जब डायना अपने रूम की बालकनी में थी, तभी उसकी नज़र सामने वाले घर पर जाती है, जहाँ एक आदमी अपनी बेटी जूलिया को थप्पड़ मारता है। जब जूलिया की नज़र डायना पर जाती है तो डायना उसे देखकर छुप जाती है, लेकिन तब तक जूलिया ने डायना को देख लिया था। और अगले दिन जूलिया डायना के घर आती है, जहां वो डायना के पिता से पियानो टीचर का कॉन्टैक्ट नंबर पूछती है। अगले दिन जब डायना अपने छोटे भाई के साथ स्कूल जाती है तो स्टैंड पर उसे जूलिया मिलती है। वो उसके पास पियानो टीचर का नंबर देने जाती है तो जूलिया लेने से मना करते हुए कहती है कि मुझे किसी पियानो टीचर का नंबर नहीं चाहिए, और डायना के बारे में कहती है कि मैं तो बस उस लड़की को देखने गई थी जो छुप छुप कर मुझे देखती है। तो डायना कहती है कि मैं तुम्हें छुप कर नहीं देख रही थी। इतने में जूलिया की स्कूल बस आ जाती है। जब जूलिया बस में जाने लगती है तो पीछे मुड़कर डायना से पार्टी में चलने के लिए पूछती है। अब ये दोनों शाम को पार्टी में जाती है, जहां जूलिया अपने फ्रेंड्स के साथ काफ़ी एंजॉय करती है। जूलिया डायना को बिना बताए पार्टी से बाहर आकर अपने फ्रेंड्स के साथ इंटीमेट होने लगती है, तो तभी उसे ढूंढते हुए डायना भी पार्टी से बाहर आ जाती है, जहां उसे जूलिया अपने फ्रेंड के साथ रोमांस करते हुए मिलती है। अब ये दोनों दो लड़कों के साथ गाड़ी में जाती है। कुछ दूर चलने के बाद गाड़ी रोककर इनमें से एक लड़का जूलिया के साथ इंटीमेट होने लगता है, तो डायना और दूसरा लड़का गाड़ी से उतर जाते हैं, जहां पर वो डायना के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है।
जूलिया गाड़ी के अंदर से ये सब देखती है तो वो बाहर जाकर डायना को बचा लेती है और गाड़ी की लाइट तोड़कर ये वहाँ से भाग जाती है और डायना के घर जाकर साथ में सो जाती है। एक दिन डायना स्कूल के वॉशरूम में नहाने लगती है तो पानी बीच में ही खत्म होने की वजह से वो बॉयज़ वॉशरूम में नहाने चली जाती है, जहां बाकी लड़के उसके साथ छेड़छाड़ करने लगते हैं। तभी कोच वहां आकर डायना को वहां से ले जाता है। डायना के डैड उसे स्कूल लेने आते हैं तो रास्ते में डायना अपने डैड से उसके साथ सोने के लिए बोलती है और जब उसके डैड डायना को मना करते हैं तो वो रास्ते में गाड़ी से उतर कर चली जाती है। अब जूलिया डायना और उसके पेरेंट्स के साथ घूमने जाती है, जहां ये एक होटल में रुकते हैं। जूलिया के मॉम डैड के रूम में जाने के बाद ये ड्रिंक करती है। इसके बाद जूलिया एक वेटर के साथ रूम में जाकर इंटीमेट होने लगती है, तो तभी डायना भी वहां आती है और इनको इंटीमेट होते हुए देखती है। जूलिया इंटीमेट होने के बाद वॉशरूम में जाती है तो डायना और वेटर किस करने लगते हैं। इतने में जूलिया आकर वेटर को वहां से जाने के लिए कहती है। अगले दिन ये दोनों साथ में होती है और जब ये वॉशरूम में होती है तो डायना जूलिया को किस करती है। अब शाम को ये दोनों क्लब में पार्टी करने जाती है, जहां डायना एक लड़के के साथ किस करती है, लेकिन जब वो उससे ओरल सेक्स की डिमांड करता है तो डायना वहां से भागकर जूलिया के साथ होटल आ जाती है। अगले दिन जब ये घर वापस आते हैं तो डायना अपने डैड के साथ एक औरत को देखकर जेलस फील करती है। डायना के डैड इसे और इसके छोटे भाई को एक ट्रिप पर लेकर जाते हैं, जहां इनके साथ जूलिया भी जाती है और वहां ये एक लड़के के साथ बोटिंग करने के बाद उसके घर जाकर ये तीनों साथ में इंटीमेट होते हैं। अगले दिन जूलिया को अपने डैड के साथ डांस करता हुआ देखकर डायना उन्हें वहां से चलने को कहती है। वहां से वापस आने के बाद डायना के डैड को नशे में देखकर जूलिया उन्हें सिड्यूस करने लगती है। डायना के डैड उसे रोककर बाहर आते हैं तो जूलिया भी उसके पीछे जाती है और बाहर आकर ये इंटीमेट होने लगते हैं। तभी डायना इन्हें साथ में देख लेती है और अपने डैड को थप्पड़ मार देती है। उसके डैड उसे रोकने की काफ़ी कोशिश करते हैं, लेकिन वो रुकती नहीं और वो बोट पर जाकर सो जाती है। पूरे दिन डायना के डैड उसको ढूंढते हैं तो डायना उन्हें रोड पर चलती हुई मिलती है और वो उसे अपने साथ गाड़ी में बैठाकर घर लेकर आते हैं। वहाँ डायना को जूलिया मिलती है और अगले दिन जब ये शॉपिंग करने के लिए एक मॉल में जाते हैं तो डायना जूलिया को साथ चलने का बोलकर बाहर आ जाती है।
जूलिया और उसके डैड भी उसके छोटे भाई के साथ पीछे आकर उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो रोड क्रॉस करके सामने वाली रोड पर खड़ी होकर इनकी तरफ स्माइल करती है और इसी स्माइल के साथ ये मूवी समाप्त हो जाती है। दोस्तों, इसी तरह की फिल्मों का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल hindi edge को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।